नागरिक्ता कानून पर मचे घमासान के बीच बेशक पूरे देश में CAA लागू हो गया हूँ लेकिन इससे लेकर शुरू हूई सरकार की मुखालफत अब भी खत्म होती नसर नहीं आ रही है आज जनता से लेकर विपक्षी दल जोर शूर से सरकार के खलाफ आवास बुलंद कर रहे हैं वहीं अब कॉंग्रस के दिगज नेता पीची दमरम ने भी सीथा पीएम मोदी को खेड़ते हुए जनता के सवालों पर चुप्पी साथे रखने का आरोप लगाया है नागरिक्ता संशोधन कानूर पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी देश की जनता को संदेश दे चुके हैं उनका कहना है कि सीए से किसी की नागरिक्ता पर संकट नहीं है विपक्ष राम जनता को गुमरा कर रहा है पीम हर मंच से सरकार के फैसले की वावाई तो कर रहे है लेकिन विपक्ष और जनता के किसी सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं उन्होंने ट्वीट किया लोगों से सवाल को ले कर तयार रहते हैं। था उन्होंने कहा था कि ये कानून नागरिकता देने का है किसी से नागरिकता छिनने का नहीं है इसी का जवाब देते हुए आज पीची दम्रम ने पीम मोदी को आड़े हाथ हो लिया है हाला कि अब सत्ता पाक्षिस पर क्या प्रतिक्रिया देता है ये देखना होगा डीवी लाइफ के रिपोर्ट